हलो गाइज वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप सब आप सब आप सब ठीक हो गाइज नीची चाइटल देखे पता चल गया होगा कि आज की वीडियो एक गैट रेडी वीडियो है मैंने अपने रेलेटिव की किसी शादी में जाना था जब मैं त्यार हो रही थी तो सुच में कर सकते हो जा अपनी बरडे पार्टी किसी भी फनक्षन में अंगेज अपने अंगेजमेंट फनक्षण में ब्यावता किया है उसमें मैंने कोशिश किया है अपनने देखना आप वीडियो का एक भी पार्ट स्किप्ट मत करना सो सबसे पहले मैंने सेटाफिल के क्लिंजन से अपने फेस को वाश कर दिया है नेक्स मैं लेंगी पॉंड्स का जेल बेस मॉस्टुराइजर एक प्राइमर का भी काम करेगा इसमें हलोराणिक एसिड है और यह मेरे पॉंड्स को भी मिनिमाइज करेगा नेक्स मैं ले रहे हूं सेटाफिल का मॉस्टुराइजर इसको अच्छे से अपने फेस को मॉस्टुराइज करूंगी और मेरा जो बेस है वो बिल्कुल भी केक की ना लगे नेक्स मैं ले रहे हूं न्यूट्रिजिना का संस्क्रीन जो की बहुत ज़्यादा इंपॉटेंट है अगर आप डे टाइम में लुक क्रियेट कर रहे हो कि आपको ज्यादा टैम बहार रहना पड़ेगा तो अपने अपने मेकप के अंडर संस्क्रीन को बिल्कुल भी स्किप अगर आपका मेकप लुक कि आपको जरूरत है उस मेकप लुक के अब नाइटाइम कर रहे हो तो आप उसको स्किप कर सकते हैं कि दे टाइम में आपने संस्क्रीन को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना और इसको मैं अच्छे से लगाऊंगी अपने फेस के साथ साथ इसको अब परड़क्ट होता है उसको अपने लिप से अच्छे से लगा लेती हूं नेक्स में आपे ले रहे हो मैं लिप बाम यह में लिया TNW का नेक्स मैं ले रहे हो फेशियल ऑईल सिर्फ टू डॉप सी लिए है ज्यादा नहीं लोंगी सो दाट की जो मेरा फेस है वो एकदम भी ड्राई ना हो जो मेरा बेस है वो बहुत अच्छे से बने फ्लॉलेस दिखे और मेरा फाउंडेशन है वो इसली ब्लेंड हो जाए बिल्कुल भी केकी और पैची ना हो ऐसा ना हो कि ड्राई फेस की वज़ए से वह कहीं से फट जाए थोड़ी देर बाद इसी मैं अपन स्किन को प्रेप करना बहुत जादा इंपॉर्टेंट होता है आपने पूरे फेस को आइस को और नेक को इवन इयर्स को भी अच्छे से प्रेप करना है नेक्स मैं सबसे पहले करूंगी आई मेकप इसके लिए मैं ले रही हूं कंसीलर यह मैंने थोड़ ऐसा टू टू-3 श कलर नहीं शो करेंगे सो आइस पर आप लाइट कंसीलर ले सकते हो और इसको फिर मैं एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी नेक्स्ट यहां पर फिर मैं इसको पाउडर की हल्प से सट कर लूँगी आप चाहो तो लूस पाउडर की हल लगाया था उससे क्रीसिस ना पड़ें नेक्स यहां पर लिया है मैंने ऐसे फार का आइशेड़ पैलेट और एक लाइट ब्राउन कलर मेरी स्किन टॉन से एक शेड डार्क मैं उसको एजे ट्रांजिशन शेड लगा लूँगी दोनों आइस पे और इसको जो जैसे कार का वाइप पर चलता है विंशिल मोशन में वैसे मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी और स्टार्टिंग में बहुत कम परड़क्ट को पिक करना एक दम से बहुत ज़्यादा परड़क्ट अपने पिक नहीं करना अब मैं थोड़ा सा डार्क शेड ले रही हूँ यहाँ पे मैंने डार्क प्लम शेड लिया है और उसको मैं जारत अपनी आउटर कॉर्नर पे जो आउटर वी है मेरी उस पे और थोड़ा सा इनर वी पे लगाऊंगी और फिर जितना भी लेफ्ट अवर परड़क्ट है मेरे ब्रश पे उसकी हेल्प से मैं इसको ब्लेंड करते हुए अंदर की तरफ जाऊंगी और दोनों साइड को उपर की तरफ जोईन करूंगी जो मैंने transition shade लगाया था मैंने उससे ठोड़ा सा इसको नीचे रखना है इसको अपनी lid के जरस्ट उपर और transition shade के नीचे क्रीज पे थोड़ा सा नीचे रखने और अब मैं ले रही हूं एक क्लीन फ्लफी ब्रश और जुतनी भी मेरी ये हार शेज़स हैं उनको मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूं ब्लेंडिंग इस वेरी इंपॉर्टेंट आप जितना ज्यादा कम पड़क्ट पिक करके उसको जितना ज्यादा ब्लेंड करोगे उतना आपका आई मेकप अच्छा लगेगा आपने हमेशा जो ब्लेंडिंग है वो जहातर क्लीन ब्लेंडिंग के साथ करनी है क्योंकि उससे जो आपकी हार शेज़स है वो बिल्कुल खतम हो जाएंगी अब यहाँ पर मैंने लगाना था ग्लिटर सो मैं पहले एक शिमरी गोल्डन शेड को अपनी लिड पे लगा लू गोल्डन वो लगा रही हूं शिमरी बेस अब मैं यहाँ पर लगा रही हूं ग्लिटर ग्ल्यू यह मैंने लोकल स्टोर से लिया था इसका नाम आई थिंक टूवे जल है अब मैं यहाँ पर लूज ग्लिटर लगा रही हूं यह है स्विस ब्यूटी का और बहुत कव अमाउ सो इसको धीरे धीरे प्रेस करते हुए आपने लगाना है नेक्स्ट मैं थोड़ा सा अपनी आइस को डिफाइन करने के लिए थोड़ा सा बड़ा दिखाने के लिए जो आउटर भी है पैंसल ब्रश की हल्प से ये है प्रोवार्ट का PE29 ब्रश इस ब्रश की इतनी तारीफ की है न कि यह आपके लिए बहुत मस्ट है ब्रश है इसको ना अपने हमेशा अपनी वैलेटी में रखना है यह इतना अच्छा ब्रश है न कि यह आपके जितने भी आइस के कॉर्डनर होते है न जहां पर नहीं पहुंच पाता उसमें भी यह अच्छे से फिट हो जाता है और वहां पर बड़े अच्छे से ब्लेंड करता है इसके बिना में कोई भी अपनी आई लुक क्रियेट नहीं कर सकते इस वेरी वेरी इंपोर्टेंट ब्रश एंड नेक्स मैं ले रही हूं यहां पर नाइक का काजल अब मैं काजल से ही बिल्कुल अपनी लैश लाइन के पास एक लाइन ड्रौ करूंगी क्योंकि मैंने लगा का आई ब्रो केक और इसमें एक डार्क ब्राउन शेड की हल्प से मैं अपनी आई ब्रोस को फिल कर रही हूं जब भी आई ब्रोस करना आपने हमेशा सेंटर से फिल करना स्टार्ट करना है जैसे मैं कर रही हूं मैंने सेंटर से स्टार्ट किया है कि सेंटे से स्टार्ट करते हुए आपने इसको ब्लेंड करते हुए जाना है और कम से कम पड़क्त करना है और जितना भी लेफ्टवर पड़क्त है उसे मैं आगे वाली आई ब्रोज को फिल करूंगी इसको ब्लेंड कर रही हुए अब मैं यहां पर मेरे पास वैट वाइप नहीं था मैं वह लेकि आना भूल गी थी क्योंकि मेरा मेकप कहीं और पड़ा था मैं कहीं वीडियो और शुट कर रही थी तो यहां पर मैंने गार्नियर का मिसेला वाटर की हल्प से अपने जो आईशे से यह किता हो गया था और यहां पर ले रही हूं मैं again मौस्च्च कर रही हूं अपने challenge को यहां पर इसको अच्छ ऑसर न की मिनने अपने फेस को मिसेला वाटर के साथ क्लीन कर लिय था tat आँ में यहां पे ले रही हूं color bar का poor filling Primer क्योक्र개म्स की जाधा प्रप्राइमर है शोटर की मेरे face एक दम से blur हो तो मेरे प्रप्री जदा नहीं और जहां-जहां मुझे problem है वहाँ आछτί से लगा रही हूं understood इसको लगाते ही नहीं ेक कट्रीटर हो गया क्योंकि मेरे मुझे न एक साइड पर पोर्स की ज़्यादा प्रॉब्लम है सो दैट कि मेरे फेस एकदम से ब्लर हो जाए मेरे पोर वीजिबल ज़्यादा ना हो और जहाँ-जहाँ मुझे प्रॉब्लम है वहाँ-वहाँ मैं अच्छे से लगा रही हूँ इसको लगाते ही न मेरा फेस एकदम से ब्लर हो गया मेरे इस एरिये में सबसे ज़्यादा पोर्स है यह छोटू सी जगा में अब मैं ले रही हूँ इनसाइट का कलर क्रेक्टर यह बहुत ज़्यादा क्रीमी है इतना जादा क्रीमी और मैंने इसके वारे में बहुत जादा बताया है कोई भी हाइएंड कलर करेक्टर लेने की जरूरत नहीं है इतना क्रीमी है बटरी स्मूध है एकदम से अच्छे से ब्लेंड हो जाता है और पिग्मेंटेशन इसकी बहुत सही है बहुत ही जादा ब्यू की प्रॉब्लम नहीं है बटर फिर भी मैं अपने बेस को की मेरा वो जो फेस है वो थोड़ा सा फ्लॉलेस लगे इसलिए यहां पे लगा रही हूँ और इसको अपनी जो फिंगर थी उसी के साथ ब्लेंड कर रही हूं नेक्स्ट क्योंकि अभी मैंने मौस्ट्राइजर भी लगाया हुआ और कलर करेक्टर भी सो मैं यहां पे अपना कॉम्पैक्ट पाउडर बहुत जादा कम अमांट में लेके अपने करेक्टर को सेट कर रह अगर मैं इसके अपने कर दो लगा दूंगी तो मेरा फांडेशन और इंज कलर का दिखेगा तो मैंने इसलिए के गया है सो दैट कि जो मेरा कलर करेक्टर जो मेरा बेस वह सेट हो जाए फांडेशन में मिक्स ना हो अब मैं इसके उपर लगा रही हूँ कंसीलर सबसे पहले मैं जो मेरे एक्ने मार्क है जा मेरी जो अंडर आई डार्कनेस है थोड़ी बहुत उसको मैं हाइड करूंगी यहाँ पर मैंने मेबलीन फिट मी का कंसीलर की यूज किया है सेम मेरा स्किन शेड है वो उसको लिया है अम मैं इसको अच्छे से ब्लेंड क लूँँगी ब्लैंड मैं इसको पैट करते हुए कर रही हूं ड्रैग नहीं कर द lavorित खीच नहीं रही नहीं तो वहां से मेरा उपर डग्त है वो हट जाएगा और फिर इसको अच्छे से blend करना है blend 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 next मैं dewy face दिखाने के लिए अपने base को dewy दिखाने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर foundation यहाँ पर मैंने mac का लिया है आप कोई भी ले सकते हो मेरे पास उपर mac का पड़ा था इसलिए मैंने mac का ले लिया और इसमें मैंने faces canada का illuminator लिया है अगर आपके पास illuminator नहीं है तो आप कोई भी अपनी skin tone के साथ matching आपके पास जो शिंबरी आई shadow होगा वो आप थोड़ा से इसमें डाल सकते हो मैंने इसके उपर एक short video भी बनाई है कि आप घर पे कैसे अपना liquid illuminator बना सकते हो अपने base को कैस ज़रूरत नहीं है और फिर मैं यहां पर damn beauty blender की help से इसको अच्छे से blend कर लूँगी and you can see the glow मेरा face कितना ज्यादा गलोई and dewy दिख रहा है यहां पर जो मेरी skin name जो base अवो एकदम glass base दिख रहा है और फिर इसको करना है अच्छे से blend ears को नहीं भूलना ऐसे नहीं होना चाहिए आपका face अलग color का दिख रहा है और ears अलग और garden अलग color की सब कुछ same same होना चाहिए कभी भी अपने foundation को नीचे की तरफ ड्रैक करते हुए ब्लेंड करना अधरवाइस वो अपनी जगा से हट जाएगा और वहाँ पे जो आपका base है वो फट जाएगा crack हो जाएगा तो कोशिश करो जितना ज़्यादा आप टाइम लगा सकते हो ब्लेंडिंग में उतना ज़्यादा टाइम लगाओ तो यहाँ पर मैंने कोकी blouse पहना था तो इसके वज़ा से मेरा ये neck दिख रहा था गरदन दिख रही थी तो मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ को कि मैं चाहती हूँ कि मेरा face और neck और ear सब सेम सेम लगे सब लग लग कलर के ना लगे next मैं अपने face को highlight कर रही हूँ अब मैंने लिया है swiss beauty का concealer अब मैंने यहाँ पे two shade light लिया है अपने actual skin tone से अब यहाँ पे जितना भी मेरा highlighting area है वहाँ पे मैं इसको highlight कर रही हूँ और मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा कम amount में लिया है ज्यादा amount में नहीं लिया and you can see मैं कितने अच्छे से अराम से press कर कर के इसको लगा रही हूँ बिल्कुल भी ड्रैग नहीं कर जी इसे आपको जो जितनी भी से को कि fine lines हमारे सबकी होती है और जब भी हम उपर देखते हैं make up करते करते कई बार ना make up करते करते ही उसमें cracks पड़ जाते हैं हम देखोगे मेरे यहाँ पर बिल्कुल भी मेरे मैंने पूरा दिन वेडिंग में tender करके ना मैं जब घर को वापिस आई थी तो मैंने चेक किया में एक भी fine line नहीं पड़ी हूई थी एक भी crack नहीं दिख रहा था मेरा बेस इतना flawless दिख रहा था मेरा make up still वैसे का वैसा रहा था मैंने अंडर आइस को set कर लिया लूस पाउडर की help से बहुत कम लूस पाउडर लिया था यहां पर मैंने और नेक्स मैं ले रही हूँ ओटुओ की liquid blush this is one of the my most favorite blush in the shade 3 और यह बहुत ही ज़्यादा dewy blush है and this is very very pigmented आपको जब भी इसको apply करना है बहुत कम amount में करना है यह बहुत ज़्यादा pigmented है and इसके बाद लेकिन जो finish आती है न वो मतलब कि एक next level ही ले जाती है आपके न बेस को अब मैं इसी में से मैंने एक dark color का eyeshadow लेके उसको मैं as a highlight use कर रहे हूं आपने sorry sorry contour कर रहे हूं अपने face को थोड़ा सा एक chisel shape देने के लिए मैं अपनी jawline को cut कर रहे हूं थोड़ा सा forehead को forehead actually मेरा already बहुत छोटा है ज़्यादा बड़ा नहीं है so जितना भी leftover product है सिर्फुसी से कर रहे हूं अब मैं अपने nose को fingers की help की साथ cut कर रहे हूं एक line draw कर रहे हूं जब भी आपने करनी है आपने सिर्फ nose पर नहीं इसको अंदर तक न जो अपनी eyebrows होती हैं वहां से touch करना है वहां से cut करती हूं अपने इसको लेकिया आना है next यहां पर मैं कर रहे हूं अपने chick bone को cut यहां पर मैंने loose powder के साथ इसको cut किया है एक sharp look देने के लिए एक lifted look देने के लिए so that की मेरा face थोड़ा पतला लगे चीजल लगे और जो मेरे chicks हैं वह lifted लगे next मैंने जो यहां पर अपना loose powder apply किया था आइस को bake करने के लिए उसको मैं dust out कर रही हूं और यहां पर फिर से ले रही हूं मैं यह नाइका का ब्लैप कलर का काजल this is a very good काजल बहुत जादा pigmented है बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है and next यहां पर ले रही हूं मैं color bar का pencil brush और इसकी help से ही मैं इसको अच्छे से blend कर रहूंगी और यहां पर मैंने जो मैंने plump shade लिया था dark color का उसकी help से मैं blend कर रही हूं next यहां पर मैं ले रही हूं highlighter यह ले रही हूं मैं mac का this is very very beautiful highlighter इसमें ना बिल्कुल भी chunky particles नहीं है इतना खुबसूरत highlighter है न और इससे मैं अपने nose को highlight कर लूंगी और eyes के inner corners को so that की मेरी eyes opened लगे की मेरी eyes खुली-खुली हैं बड़ी-बड़ी हैं and मैं अपनी cheekbone को और यहां पर न सी बनाते हुए करूंगी so that की ना ऐसा ना लगे की मैंने यहां पर कुछ लगाया है एक reflection दे की मैंने ना एक illusion हो की मेरे natural वह highlight कर रहे हैं और उपर तक camera skin के अंदर ही ऐसे हो रहे हैं मतलब कि उसको एक continuous रखूंगी सी बनाते हुए खतम करूंगी ऐसे नहीं कि सिर्फ चिक्स के उपर ही थोड़ा सा लगा लिया अब मैं अपनी collar bond को highlight कर रहे हूं और फिस में lip balm लगा रही हूं क्योंकि make up करते करते थोड़ा सा वह foundation हट गया था स्वारी foundation लग गया था लिप बाम हट गया था इसलिए मैंने दुबारा लगया है तो रट की मेरे lips मौस्चुराइज लगे और जो मेरी लिप्स्टिक की application है वह बिल्कुल स्मूध हो बिल्कुल भी dry कहीं से फटी हुई केकी lips ना लगे और यहां पर मैंने लिया है लॉर्यल की bullet lipstick in the star collection यह शेड है प्यूर Garnet by Sonnam Kapoor अब मैं मेकप fixer को सीधा डारेक्ट अपने face पे नहीं लगा रही अपने face को बहुत ही अच्छी फिनिश देने के लिए ना आपने जब भी highlighter लगाना है उसको अपनी beauty blender पे सप्रे करके बहुत थोड़ा सा उससे अपने beauty blender से सेट करना है इससे ना जो आपकी मेकप की लुक कहना वो एकदम से चेंज हो जाएगी आपका basic दम से लुक चेंज हो जाएगी उसकी वह ऐसे लगए जैसे आपका natural skin है next मैंने falsies लगा रही है and this is my final look मैंने कुछ नी किया hairs मेरे straight है तो मैंने ऐसी इसको पीछे खुला चोड़ रही है और एक बिंदी लगा लिया है चोटी सी सिंदूर लगा लिया है jewelry पेहल रही है and guys this is my final look I hope आप सब को यह अच्छी लगी होगी वीडियो